हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं आप लोगों के लिए एक न्यू वीडियो लेके आया हूँ। चलिए आपको बताते हैं कि अगर आपका यूटीआई से आपने पैन कार्ड बनवा रखा है, अगर इस तरीके का पॉपअप आता है तो आपको प्रॉब्लम क्या कर, आपको सॉल्यूशन क्या है, इसके बारे में हम पूरी जानकारी आपको बताएँगे। चलिए देखते हैं। यहाँ पर देखिए यूटीआई का हमने अभी नया पैन कार्ड बनवाया है। यहाँ पर देखिए मेरी जैसे रसीद है, उस रसीद से आप चेक कर सकते हैं कि आपका पैन कार्ड अभी कब कहाँ है और कब कहाँ पर है, कब तक बनेगा, सारा डिटेल हम इसे बताएँगे। यहाँ देखिए अभी हमने ONLINE अप्लाई करवाया है। यहाँ पर एप्लीकेशन नंबर या कूपन नंबर शो हो जाएगा, उनका नाम शो हो जाएगा, यहाँ पे जेंडर शो हो जाएगा, यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ मेंशन होगा। और इसी से आप जैसे कूपन नंबर, एप्लीकेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ से आप जो है आसानी से चेक कर सकते हैं कि आपका पैन कार्ड का स्टेटस क्या है। अगर पॉपअप आता है इस तरीके का तो आपको क्या करना चाहिए। तो यहाँ पर देखिए आपको पहले हम ले चलते हैं किस तरीके का पॉपअप आता है, क्या शो होता है और क्या करना चाहिए। तो हम किसी भी सर्च इंजन में जिस भी कंपनी से आपने पैन कार्ड बनवा रखा है यू, तो उस उसके अकॉर्डिंग आपको उसके अकॉर्डिंग आपको यहाँ पे सर्च करना पड़े। जैसे मैंने यूटीआई से बनवा रखा है, यहाँ पे देखिए यूटीआई का लोगो है, वहाँ से बनवा रखा था। यूटीआई पैन कार्ड स्टेटस पे क्लिक करेंगे। जैसे इस पे क्लिक करेंगे उसके बाद हमारा ये ऑप्शन खुल जाता है। उस लिंक पे क्लिक करेंगे, UTI track your your PAN application, इस पे क्लिक करेंगे। जैसे इस पे क्लिक करेंगे दोस्तों आपको न्यू पेज दोस्तों खुल के आ जाएगा। यहाँ पर आपको एप्लीकेशन नंबर डालना पड़ेगा, ये एप्लीकेशन नंबर दोस्तों और डेट ऑफ बर्थ मेंशन करेंगे और हमारा देखते हैं क्या प्रॉब्लम आती है। चलिए हम यहाँ पर देखिए इस तरीके का पॉपअप आता है। यहाँ पर आपको पहले एप्लीकेशन नंबर डालना पड़ेगा, जो भी आपका एप्लीकेशन नंबर है यहाँ पर आपको फिल करना पड़ेगा। जैसे कि मेरा यहाँ पर ये एप्लीकेशन नंबर है, मैं अपना एप्लीकेशन नंबर फिल कर देता हूँ और फिर इसके बाद आपको बताता हूँ क्या पॉपअप आता है। यहाँ पे एप्लीकेशन नंबर डालेंगे दोस्तों और यहाँ पर आपको डेट ऑफ बर्थ मेंशन करना पड़ेगा और यहाँ पर कैप्चर फिल के सबमिट पे क्लिक करेंगे। जैसा कि यहाँ पर मैं इनका डेट ऑफ बर्थ मेंशन कर लेता हूँ और यहाँ पर कैप्चर फिल करके आपको दिखाता हूँ। चलिए यहाँ पर मैं एप्लीकेशन नंबर यहाँ पर इनका डाल दिया और यहाँ पर एप्लीकेशन नंबर डालने के बाद यहाँ कैप्चर फिल कर लेता हूँ फटाफट। फिर उसके बाद आपको बताता हूँ क्या करना चाहिए आपका अगर इस तरीके का पॉपअप आता है। यहाँ पर देखिए मैंने जैसे एप्लीकेशन नंबर और date of birth capture fill कर लिया, सबमिट पे क्लिक करते हैं। जैसे सबमिट पे क्लिक करते हैं यहाँ पर देखिए लिखा हुआ application payment is under verification, payment against application not receive at as a per UTI records. इसका मतलब दोस्तों ये हुआ कि आपका जो पैन कार्ड बनाया गया है ये अभी एप्लीकेशन अंडर वेरिफिकेशन में है, जो पेमेंट के लिए पेमेंट इसका होता है, गवर्नमेंट इसकी फीस लेती है, वो अभी वेरिफिकेशन में है। आपको इसके दो दिन कम से कम दो से तीन दिन वेट करना पड़ेगा। ये जब आपका दो से तीन दिन बाद वेट करेंगे तो आपका ये पेमेंट ऑटोमेटिकली सक्सेसफुल दिखाएगा। फिर उसके बाद आपको क्या करना पड़ेगा, आपको कम से कम एक हफ्ते तक वेट करना पड़ेगा, जिससे कि आपने जो भी मेल आईडी आपने दे रखा था उस मेल आईडी पर आपको पैन कार्ड जैसे यहाँ पर दे रखा है उस मेल आईडी पर आपको पैन कार्ड सेंड कर दिया जाएगा। इस मेल आईडी पर पैन कार्ड सेंड कर दिया जाएगा, आपसे दस से पंद्रह दिन के अंदर अंदर आपके घर आपके पास पैन कार्ड आ जाएगा। लेकिन अगर इस तरीके का ऑप्शन आता है, अगर आपको एक हफ़्ता हो गया, अभी तक आपका यही दिखा रहा है तो ऐसी स्थिति में आपको क्या करना चाहिए? जहाँ से भी आपने पैन कार्ड बनवा रखा है, वहाँ विज़िट करना पड़ेगा। वहाँ पर उनसे बोलना पड़ेगा, सर, मेरा रिकॉर्ड सभी ये दिखा रहा है, क्या आपने पेमेंट किया है या नहीं? तो वहाँ पर जाने के बाद आपको बताया जाएगा कि पेमेंट आपका किया गया था कि नहीं। तो इसी तरीके का टेक्निकल एजुकेशनल वीडियो प्राप्त करने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ठीक है दोस्तों, ओके, थैंक यू दोस्तों, बाय।